आज हम कक्छा बारवी में इतिहास के अंतर अध्याए10 उपनिवेश वाद और देहात तथा उसके सरकारी अभिलेख के बारे में अध्यान करेंगे इसमें सबसे पहले हम देखेंगे बंगाल और वहां के जमिदार द की इसा व्यरत करते थे सबसे पहले औपनिवेसिक सासन में सरपतबं बंगाल में इस्थापित किया गया था वहां में प्रांथ था और सबसे पहले पुनर विवस्तित करने में MAKत आधिकारों की नई व्यक्तपा था जो राजा थे उन्होंने अनेक महल बेच रहे थे और 1973 में जो थी इस्तम्मारी व्यवस्ता लागू किया गया था फिर राजस्व की राशी जो है इस इंडियां कंपनी द्वारा ही निश्चित की जाती थी फिर अदा ना किये गया राजस्व की समस्या कई लोग जो है राजस नहीं थी बलकि इस्तम्मारी बंदोवस्त व्यवस्ता के लिए जो लागू किये जाने के पश्चा 75% से अधिक जमिंदारियां हस्तार तरित कर दी गई थी तो इसमें सबसे पहले है राजस्व का उदय राजस्व का उदय कैसे हुआ पंगाल के विजय के समय ब्रिटिस 1907 के दासक तक बंगाल की जो है ग्रामीड आर्थ रवस्ता जो है उस तेमे संकट की दोर से हुझर रही थी धिर उसकी बाद राजस्व अधा करने वाले व्यक्ति जो राजस्व अधा करने वाले व्यक्ति वह कौन थी प्रिशी सुधार के साथ जिसे राजस्व निधारित किया गया था उसे अदा करना था वह एक व्यक्ति को नियुक्त किया गया था जिसे की कंपनी के अधिकारी जो है लंबे समय तक उनके साथ वाद विवाद भी होता रहता था फिर है जमिदार के अधिकार जमिदारों के ल प느ले 1977 का समतार का दिवान करता निर्वान करता था की सब्सक्राइब लेते भी बाड़ चूख होती ती जिसका प्रतीफल की आसा करिकेज विसुदार और परशाहित करने के लिए इस्तिमाली जो बंदोबस्त की ववस्था की गई थी उसके पश्चाज जमिदारी अपने राजस्वाग अधा करने में आनाकानी करते थे फिर जोद्दारों का उदय कैसे हुआ अठारवी सदापदी के अंद में जमिदार जहां संकट में जूज रहे थे पही पर समू जो गाउं जो था उसमें कई किसान धनी किसान जो थे समू में अपनी इस्तिति को मजबूत कर रहे थे इनी धनी किसानों को ही हम जोद्दार कहा गया था जिसे की जोद्दार कहा गया तिये जमिन्दारों करना चौंत बच माघ जमिन्दारों ने जो मांग भू संपदा चालू कर दिया फिर उन्हान फरजी विक्री राजधों से बचने के लिए यह उन्हें देने से बचने के लिए उन्होंने फरजी से कई तरीके अपनाय वर्दमान राजा और इस्टियों की संपत्ति को छहना नहीं जा सकीगा फिर निलामी स्प्रेइप जोर तोड जो निलामी की जो प्रकृती फिर उसमें वह जोर तोड किया गया था जिसमें राज़त समन्दी मांग को जानकर रोक दिया गया भुठान की बढ़ी हुई रासी उसको रोका गया आ लेते थे बड़े सौधे के इस्तर हुए जिसमें 1793 से 1801 के मद्ध बंगाल की चार बड़ी जम्मिदारियों में जिसमें वर्दमान में जम्मिदार थी अनेक संपतियां जो थी बेनामी खरीदारियां की थी जिसमें पुल तीस लाख रुपए की प्राप्ति थी उसी तरह से बाहरी अथ्वा नए व्यक्तियों के जम्मिदारी का हक ना देना मतलब जो व्यक्ति बाहरी होता था उसको जमिदारी का हक नहीं दिया जाता था जिससे कि वे जमिदार को प्रतिरोद इस तरह से करना प्रादम किया यह इसमें संत्हाल आर पहाडियों के जो मतलब जो संघर्श हुआ था उसका एक प्रतीक के रुप में कुदाल और हल जो है कुदाल के सति का प्रतीक माना गया हां जो है संत्हालों जो यह न यह एक जाती होता था जो की राज जसे की जमीन गीली जमीन से हटकर सूखे अंचलों पर अपनी इस्थाई क्रिसी से हटकर जूम क्रिसी क्या है जो एक इस्तान में पेडों को काटकर शाडों को काटकर खेती किया जाता है फिर उसके बाद दूसरी जग खेती किया जाता है उसको भी बुकानन के राजमेहल की पहाडियों को दोरा किया जिसे संदर्म उने पता लगा कि पहाडिया जो है अभेद होती थी और खतरनाक होती थी जिसे की लोग वहां आते जाते नहीं थे पहाडियों का जीवन खान पानवा रहन से है उससे में जो पहाड़ी लोग थे वह राजमेहल के पहाड़यों के आसपास ही रहते थे और जूम खेती करते थे और जाडियों को काट कर भास फूच जला का जमीन साब करके खेती करते थे और जंगल के जो छोटे-छोटे हिस्से थे वहाँ वैकार करते थे और अनेक प्रकार के दालें और ज्वार बाजरा उगाते थे और यह जो है खुदाल से खोद कर खुरच कर उसको साप करके खेती करते थे जंगलों की पहाडिया जो है ठाने के लिए महुआ के फूल एकत्रित करते थे बेचने के लिए रेसम के कोया एकत्रित करते थे और राल काट कोईला बनाने के लिए लक्रिया एकत्रित करते थे और पहाडियों का आश्राय और सभाव पहाडियों का आश्राय और सभाव जो है वह क्या है इसके पहाड़ी लोग जो थे वह सिकार करते थे जूम केती करते करते थे खाटकोईला बनाने के लिए लगड़ी खटा करते थे और आम के पेड़ों के च्छाओं में आराम करते थे फिर पहाडियों का आश्रय में और ने करतेड कोरा करते थे अमके कायरे करते दे इस तरह से वहाँ पर एक विशिश शभा ही था जो लोगों के सांद लड़ाई भी और बहारी लोगों के प्रवेश का भी विरोध करते थे फिर पहाडियों के आक्रमर पहाडियों के मूल अधार मान बना कर उस मैदान पर आक्रमर करते थे जहां किसान एक इस्थान पर खेती करते थे पहाडियों द्वरा आक्मर करने का एक प्रमुकुद्देश यह भी था कि भी अपनों के आकाल और अभाव जो होता था उस समय में वे अपने आपको जीवित रखने हैं तो यह आक्मर करते थे और आक्मर जो है मैदानी समुदायों में अपनी ताकत दिखाने का भी एक तरीक दिखेंजाँ होता था कि वैश सकतिसाली है निर्बल नहीं है कृसी का विस्तार कैसे हुआ जंगलों वह चारा गाह छेत्र में संकुचित होने से इस्थाइक कृसी होने लगी यह और उसका विस्तार भी प्रारम हो गया था जिसमें पहाड़ी तथा इस्थाहि यह के तिया सांती ववस्ता का अभियान भी पहाड़िया लोग जो होते थे वैस्वयम को शैन बलों से बचाने और बाहरी लोगों से लड़ाई आरम रखने और पहाड़ी लोगों के भीतर तक वे चले जिसके कारण हुआ यह सांती अभियान भी आरम हुआ था उसमें कूर्टा का भी अनफव किया गया था और बिटिश लोगों के लिए घुस पैट के एक तरह से खिलाव था फिर संथालों का उदय यह संथाल भी जाती थी इनका भी यहां पर उदय हुआ क्योंकि इनके अकारण एक नए खत्रे का भी सुचनाई मिल रही थी वह था जाती थी जो लोग जंगलों में रहते थे जंगलों को सफाया करते हुए जमीन जोते थे और चामल और कपास उपाते थे और इस तरह से वे बड़ी संख्या में अंदर तक यह पहार्यों के जो कब्जव में जमा चुके थे फिर पहारियों के राजमहल पहारियों के अंदर द्वंद काफी समय तक चलागा